आज के समय में सबसे बड़ी आम समस्या वो है बालों का सफ़ेद होना। दोस्तों, जब कम उम्र में हमारे बाल सफ़ेद हो जाएं तो हम अपनी उम्र से दुगने दिखने लगते हैं। तो आप घबराएं बिल्कुल नहीं। अगर आप भी परेशान हैं अपने सफ़ेद बालों से और आप अपने बालों को काला करना चाहते हैं बिना केमिकल के, तो इस नुस्खे का इस्तेमाल ज़रूर करना। तो यहाँ पर नुस्खा तैयार करने के लिए आपको लेना होगा शैम्पू। शैम्पू तो सभी लोग इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं, मैंने ये वाला शैम्पू लिया है क्लिनिक प्लस। आप कोई भी शैम्पू यानी कि अपने घर में जो भी शैम्पू इस्तेमाल करते हो, लेकिन मैं आपको बता दूं अच्छी कंपनी का शैम्पू इस्तेमाल करना, अगर हो सके तो अगर आप हर्बल शैम्पू इस्तेमाल करें तो सबसे ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि आयुर्वेदिक शैम्पू किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुंचाता है। ठीक है, तो आप कोई भी शैम्पू इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने करीबन एक चम्मच भर करके शैम्पू ले लिया है, आप भी एक चम्मच शैम्पू ले लेना। दोस्तों, अगर आप अच्छा शैम्पू इस्तेमाल करोगे तो इससे क्या होगा, आपके बाल ना तो झड़ेंगे ना टूटेंगे। जो आम समस्या ये भी हो जाती है, लोगों के बाल बहुत ज़्यादा झड़ने लगते हैं, टूटने लगते हैं, बालों में डैंड्रफ हो जाता है, दो मुँहे बाल हो जाते हैं, बाल आपके रूखे सूखे बेजान हो जाते हैं धूल मिट्टी गंदगी की वजह से। तो अब इसके लिए हमें करना क्या है कि बाल हमारे झड़े नहीं, बाल हमारे काले हो, जड़ से काले हो, जड़ से मजबूत हो और बालों की जो ग्रोथ है वो तेज़ी से हो जाए। तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे ये फिटकरी का पाउडर यानी कि एलम का पाउडर। तो ये पाउडर हम कितना लेंगे, इस पाउडर को हमें लेना है दो चुटकी। अगर आप चम्मच से यानी कि टी स्पून से नाप रहे हैं तो आधा टी स्पून, ठीक है। तो आप ये फिटकरी का पाउडर ज़रूर डालें, ये आपके स्कैल्प को क्या करेगा, क्लीन रखेगा और नए बालों को उगाएगा, बालों को काला करेगा। जो मैं वीडियो में बातें आपको बताती हूँ, अगर आपको विश्वास नहीं होता है मेरी बातों पर तो आप पढ़ लिया करिए, ठीक है ना। आपको पढ़ने से पता चल जाएगा तो आप उस पर विश्वास करेंगे और उसको आप मन से अपने बालों में इस्तेमाल करोगे। कोई भी चीज़ हो दोस्तों, जब आप मन से करेंगे, विश्वास करके करेंगे, तो उसी चीज़ का हमें फ़ायदा दुगनी रफ्तार में मिलने लगता है। तो ये जो फिटकरी है ये आपके बालों की जड़ों को मजबूत बनाएगा, जड़ से ही बालों को काला करेगा। ये फिटकरी हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है और हमारे बालों के लिए, स्किन के लिए ये बहुत ही ज़्यादा मतलब लाभदायक होता है। तो अब अगली सामग्री हम इसमें डालेंगे क्या, ये है दोस्तों कॉफ़ी पाउडर। तो ये कॉफ़ी पाउडर हमें कितना लेना है, हमें यहाँ पर मात्र आधा छोटा चम्मच ये कॉफ़ी पाउडर लेना है। आप शैम्पू का इस्तेमाल करते हो अपने बालों में, लेकिन अगर इसी के साथ में अगर आप इन चीज़ों को ऐड कर लेते हैं तो आपके बालों की मान आप मान लीजिए कि हर एक समस्या आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि ये जो फिटकरी होती है ये बालों में खुजली नहीं होने देती है, यानी कि जो स्कैल्प होता है खुजली नहीं होने देता है और बालों में जुएँ भी नहीं पड़ने देता है। धूल मिट्टी गंदगी से जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको भी ये जड़ से ख़त्म करता है। अब बात करते हैं कॉफ़ी पाउडर का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने डार्क वाला कॉफ़ी पाउडर लिया है, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो।
तो ये जो कॉफ़ी पाउडर होता है, ये आपके बालों की ग्रोथ तेज करता है, बालों को काला बनाता है और क्योंकि दोस्तों कॉफ़ी में भरपूर मात्रा में कैफीन होता है और ये आपके बालों को सॉफ्ट बनाता है और इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट गुण होता है। बालों के रंग को ये डार्क बनाता है, काला बनाता है और हेयर फॉल को रोकता है। आपके जो सफ़ेद बाल हैं उनमें ये कोटिंग कर देता है काले बालों का, यानी सफ़ेद बालों को काला बनाने में ये कोट करता है सफ़ेद बालों को। आप इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करिए, आप देखना आपके एक एक बाल, एक एक सफ़ेद बाल आपके जड़ से काले हो जाएंगे। ट्रस्ट करिए, इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो कि आपके बालों को नुकसान करे, ठीक है ना। तो आप अब क्या करें, सभी चीज़ों को मिक्स कर लिया है, तो अब इसे क्या करना है, अपने बालों में लगाना है। कैसे लगाना है, सबसे पहले आप अपने बालों को गीला करिए, पानी से गीला करें। बालों को गीला करने के बाद में आपको ये पेस्ट अपने बालों की जड़ों में, बालों की लेंथ में, यानी कि पूरे बालों में अच्छे से लगाना है। अगर आपको ये पेस्ट गाढ़ा लग रहा है, थिक लग रहा है, तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी मिला सकते हो, ठीक है ना। तो आप इसको अपने बालों की जड़ों में, बालों की लेंथ में लगा करके आपको बस क्या करना है, दो मिनट के लिए मसाज कर देना है, जिससे कि आपके स्कैल्प का ब्लड का संचार तेज हो और एक एक रोम छिद्र का जो ब्लॉकेज है वो भी आपका ब्लॉकेज ख़त्म हो जाए, ठीक है ना। और लगा करके आपको बस केवल पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ना है, बहुत ज़्यादा टाइम इसको नहीं छोड़ना है, मात्र पाँच मिनट इसको छोड़िएगा और उसके बाद में आप अपने बालों को पानी से साफ कर लीजिए। बस इतना सा आपको मेथड करना है और इसको आपको हफ्ते में दो बार इस्तेमाल ज़रूर करना है। आप जैसे मैंने बताया है इस तरीके से आप हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करते रहिए, आप देखना आपके पता भी नहीं चलेगा आपको और आपको अपने बाल काले मिलेंगे। आजकल तो स्टूडेंट जो होते, जो पढ़ने जाते बच्चे, उनके भी दो चार बाल आपको सफ़ेद ही मिलेंगे। तो आप इसका इस्तेमाल करिए और आप अपने सफ़ेद बालों को काला, घना, लंबा, मोटा, सिल्की शाइनी बनाइए। दोस्तों मैं आपसे गारंटी पूर्वक बोल सकती हूँ, आपके बालों में ऐसी शाइनिंग आ जाएगी, चमक आ जाएगी कि आप खुद ही हैरान हो जाओगे। वीडियो पसंद आए।